नमस्कार मैं नोइस सुर्फ सिर्वात पूरे देस में कुरूना के बढ़ते मामलों के बीच दवाईयों की जो है काला बाजारी के खबरे इंजेक्शन सी कि वेकां कि विलगातार स्कायत आ रहे थी इन रेडिमि सीविर को लेकर दिया रिवारि में जिलाप्रसाशन को भी सुचना दियता हुए जिके बाद प्रसाशन की विलूशड को शूचना देचा और लेट निर्देशित दवाओं को बेचा जा रहा था, उसकी भी जाच की गई, आपको बता दे कि जिस तरीके से पूरे देश में कुरूना काल के दवरान, कुछ कुरूना के इलाज में जो जरूरी दवाईया है, इंजेक्शन जो रेडिमी सिविल इंजेक्शन है, उसकी खबर निकल के सामने आ र बन रही है, यह टीमें जो है लगातार काला बाजारी को रुकने का हर सार्थक प्रयास कर रही है, इसी कड़ी में भागलपूर में भी ड्रग जिवाग के स्पेक्टर ने दयान प्रसाशन की टीम ने ग्लोकल अत्पताल में जो है चापे मारी की है, वहां के स्टॉक की लगाया गया है कि किस तरीके से कितनी रेट पर दवाईयों को बेचा जा रहा लगातार, रेडिमी सीविर को इंजेक्सन जो है उसकी रेट और उसकी डोज को लेकर के सिकायत मिली थी, इसी कड़ी में प्रसासन जो है, अब इस तरीके के ठागी को रुकने के लिए हर कानू के लिए पूरी फामली का गेट तूगेदर था, 9 अपरेल को मेरे हस्बेन की तवियत खराब हुई, फीवर हुआ उनको काफी तेख, हमने कोरोना का दो दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया, नेगेटिव आया, आटी पीसी आर के लिए दिया, तो वहाँ पे भागलपूर मे थे, हम लोग उहाँ पे एक दिन, दो दिन वेट करते करते, दस दिन तक रिपोर्ट नहीं आया, फिर हमने नोईडा के एक डॉक्टर है, उनसे कंसल्ट किया, वीडियो कंसल्टेशन से, उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है, हम लोग भागलपूर गए और सिटी च कुछ नॉर्मल था, उस में रिपोर्ट में था, फिर हम लोग नेक्स डेग लोकल हॉस्पिटल है, भागलपूर में, लोकल हॉस्पिटल लेके आये, वहाँ पर आड्मिट कर आये हमने आइसीव में, मेरी मदर की भी तव्यत खराब थी, मेरी ममनी और मेरी हस्बेंड, दोन कि सारे जलात से सर, कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था, मेरी मदर तचुड बेटर कंडिशन में थी, थोड़ी मेरी हस्बेंड बोल भी नहीं पा रहे थे, उस समय तक, इशारे से पानी का ऐसे से बताते थे, लेकिन कोई उनको पानी नहीं पिलाता था सर, वो मुझे ह पानी पिला दो, जब मैं अंदर जाती थी, तो ये लोग अला करते थे कि क्यों जा रहे हो अंदर, फिर भी मैं जाके उनको पानी पिलाती थी, चूस पिलाती थी, रेमडि सिवीर इंजेक्शन का नाम आप लोगों अभी तक सब ने सुन लिया होगा, कि कि इतनी मुश्किल से मिल रहा है, डॉक्टर ने वहां सजेस्ट किया, मेरे दो-दो पेसिंट थे वहां, हमने बहुत मुश्किल से अरेंज किया, जब वो इंजेक्शन मिला तो एक दिन रात को जब इंजेक्शन देने लगे, हाफ इंजेक्शन फ्लोर पे गिरा दिया उन्होंने, हमने कहा कि इतना महंगा इंजेक्शन है, इसी का असर होके ठीक होते हैं, आपने कैसे गिरा दिया, उन्होंने कहा कि 50,000 का भी गिरा देता ना, तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी, हम लोग चुप चाप, वहां से सर हट गे, थोड़ी दिर बाद, वहां पे मेरे हस्बिन को मैंने दे शानी है उनको, जब मैं गई तो मैंने देखा, पूरे गंदे बेट पे मेरे हस्बिन, 6 फिट, 2 इंच के सर, पूरे गंदे पे वो सोय हुए थे सर, मैंने जबरदस्ती सब को बुलाया, एक आदमी था जोती कुमार करके, जोती कुमार, सब लोग ध्यान से इसको कवर कीजि उसको मैंने रिक्विस्ट किया, कि भाया प्लीज आप मेरे हस्बिन की मदद कर दीजे, रात में ये लोग रुकने नहीं दे रहे हैं मुझे अपने पास, इस इनके पास, उसने बोला ठीक है, जरूर मदद करूँगा, ये कहके, और मैं अपने हस्बिन से बात करने लगी, इशारे से ही वो बात कर रहे थे, मैं बोल रही थी, अचानले से मेरा दूपट्टा खीचाया बहुत जोर से, मैंने सोचा क्या हो रहे है जब मैं पीछे मूरी तो मेरे कमर पे उस आदमी का हाथ था और मेरा दूपट्टा वो जोतिकुमार खीच रहा था, मेरी मा पीछे से चिलाई, मेरे हस्बें ऐसे होने लगे पूरा पसीना उनको चल गया, कुछ बोल नहीं पा रहे थे वो, जब हम लोग ठीक थे न, मैं बाहर निकलती थी न, कोई मुझे ऐसे देखता था न, नॉर्मली ही, तो कहते थे आख निकाल लूँगा, क्या सोच के इसको देख रहे ह मेरे वाइब का कोई दूपटा खीच रहा है, और जब मैंने उस आदमी को देखा न, तो मुस्कुरा रहा था, मैंने ऐसे दूपटा खीचा, और मैं कुछ नहीं बोल पाई, डर से, कि मेरे हस्बें नहीं हाँ पे है, मेरे माँ यहाँ पे है, यह लोग कुछ कर देगा, इस कोई, कोई सोविधा नहीं, कुछ नहीं, मेरे हस्बें की तब्याथ उस दिन से बिगरी, जब रात के दो बजे में मेरी मधर के बगल वाले बेड़ पे, एक अंकल मासक उनका हट गया था, और वो अंकल चिला-चिला के नर्स को बुला रहे थे, और मेरी मम्मी चिला रही थ दिया, ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर धम तोड़े हैं, बिना केर के, बिना नर्स के आए, सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी, कहती थी, पागल हो गए है, हम ही अब मढ़ जाएंगी, इस कोरोना के चकर में, तो क्यू जोब कर रहे हो, खराब, ICU में चार बेड़ था, मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड़ पे, चार लोग, छे से साथ घंटे में, चार लोग खतम हुए, क्यों खतम हुए, वो नर्स को बुला रहे थे, सिस्टर आजा, दिक्का थोड़ी है, दिक्का थोड़ी है, और सिस्टर नहीं आती थी, ए और वाइट कलर का जम गया उनके उपर, बहुत ज़्यादा तवियत खराब हो गई, हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा था, कि हो क्या रहा था, अचानक से मेरे दिमाग में आना, दॉक्टर को कम से कम 5-6 बर मेरी बहन बुलाने गई है, क्योंकि कोई डॉक्टर था ही ने परसों, सुनिए मेरी बात पहले, पुरी कहानी मेरी सुनिए, मेरी बहन 5-6 बर गई है बुलाने डॉक्टर को, माया गंज में, तो डॉक्टर क्या कह रहे हैं, या रात में भी सोने नहीं दोगे, रात में भी सोने नहीं दोगे, जब हमने देखा जाके सर, तो लाइट औफ इमर्जेंसी के नाइट डॉक्टर्स का लाइट ओफ और सब नीचे बिछा के मूवी देख रहे हैं और सो रहे हैं और दरवाजा तक नहीं खोला सर मेरे हस्बन की ऐसी हालत होगी जब मेरी दीदी बहुत जाके चिलाई तब एक डॉक्टर आये वहां से तो उन्होंने देखा क्या कि मास्क उन्होंने ऐसे मास्क लगा होता है लूश्ची था आला वे लगाया था स्विठाई झाब हमाराइं तुरंत पहीं नहीं लगाते तब नहीं दें-'sir हमने बेट का किया बहुत पता नहीं था दिल्ली में कहीं भी जगह नहीं था हम पतना आए राजिश्वर हॉस्पिटल में सर पतना आए यहां पर इन्होंने कहा मेरे हस्पिन रोने लगे कि मेरी वाइप को बस भेज दो वह रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगोंने नहीं अलाओ किया सर अज मैंने देखा एंबुलेंस से हम लोग भागलपूर से पटना आये थे राजिश्वर रास्तिम उनको तीन बार पौटी हुई थी सर उसी ग अब मेरे से नहीं रहा होगा मुझे किसी तरह से अंदर भीजवाई है तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भीजा और 37 से 74 मैंने कर दिया दस मिनट में मेरे बाबो का मेरे बाबो काचीजन लिविल में बढ़ा दिया उसके बाद लोगों तो एक डॉक्तर ने मुझे बोला अटेंडेंट अलाओड नी रहेंगे तो कैसे काम चलेगा सब तो करना से बिमार पर रहे हैं हम लोग कितना देखे हम लोग क्या मड़े खास्ते खास्ते सब को देखके बैठिये चुपचापर देखिये 15 दिन तक तक sir एक टेबल पे एक ल दाल डोटी सब कुछ पिलाया सर इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फॉर्स्ट दे बोला था ये बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बात कहता है टचुड क्या कर दिया अपने इनके साथ ये तो एकदम ठीक हो गए गजब का फाइट दिया आप दोनोंने मिल करें कि मुझे क्या पता था कि मैं फाय्ड ए रही हूँ और यह लग मेरे बाबू को खतम कर देंगे इतना औक सीजर का चल्लत Care हमेरा बाबु डर गया बहुत ज्यादा उक्सेजरा देखता था और कहता था हाँ वो ख।ो मुदलुकर से नहीं गयास बाबु डेड़ש कोड़ सोप्लाइगो था बाद हुपता चल्ला है लोग ब्लाइक मार्केटीअं कर यह अंदर में founders सिलिंडर का जो कम जो ऑस्पिताल वाले हैं ना वो ऑक्सीजन सप्लाई बंद कर देते थे ताकि बेचैन होके लोग खड़ी दे उन्हीं से हम भी खड़ी दे सर मैंने भी खड़ी दा क्या करते क्या करते हमें भी तो चाहिए था पर सो सुबह में हमारे पास एक ही सिलिंडर थ हुआ हुआ है